जी हाँ, बिल्कुल सही सोच रहे हैं आप। अगर आपने प्लान कर लिया है आपके जो सपने थे उन्हें पूरा करने का, उन्हें एग्जीक्यूट करने का, तो बिल्कुल सही टाइम है ये, सही डायरेक्शन में आप जा रहे हो। खोलना चाहते हो कोई अपना restaurant, food outlet या कोई Cafe, तो बिल्कुल आप ओपन करिए। हमेशा से फूड एक ऐसा बिजनेस रहा है जिसमें लॉस के चांसेस बहुत कम होते हैं। आपका कैश रिकवरी तभी की तभी हो जाती है, या कह लीजिए डेली की डेली आपकी कैश की रिकवरी होती है। उधार का जो हम प्रॉब्लम फेस करते हैं वो बहुत कम होता है इस लाइन में। इसलिए फूड इंडस्ट्री एक अच्छी इंडस्ट्री मानी गई है, एक हेल्दी इंडस्ट्री मानी गई है। बशर्ते आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है, कुछ कंडीशंस होती हैं, उनको फॉलो करते हुए अपना काम शुरू करना होता है। हमेशा से एक प्रॉब्लम रही है या काफ़ी लोग इस चीज़ पे डिस्कस करते हैं, पूछते हैं कि क्या-क्या इक्विपमेंट चाहिए होते हैं किसी भी Cafe को या किसी भी आउटलेट को शुरू करने के लिए। तो इक्विपमेंट्स तो बहुत सारे हैं और अलग-अलग आपके, जैसे इंडियन आप शुरू करना चाहते हैं तो उसमें इक्विपमेंट्स अलग होते हैं, कोई Cafe शुरू करना चाहते हैं उसमें अलग होते हैं, चाइनीज़ आप काम करना चाहते हैं तो उसमें इक्विपमेंट्स आपके अलग होते हैं, बेकरी का काम कर रहे हैं तो इक्विपमेंट्स अलग होते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी रेंज आ जाती है। आज हम बात करेंगे Indian Indian food, Indian cuisine अगर आप शुरू करना चाहते हैं तो उसमें क्या इक्विपमेंट्स ज़रूरी होते हैं। तो चलिए वीडियो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप चैनल पे नए हैं तो, और बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि हम टाइम से हर बार कनेक्ट हो पाए। तो चलिए आज मैं बताऊंगा कि क्या-क्या इक्विपमेंट्स की आपको ज़रूरत पड़ेगी या क्या-क्या equipments इंडियन कुजीन को शुरू करने के लिए चाहिए होते हैं। एक बहुत बड़ी रेंज होती है, बट आप अपने बजट के हिसाब से उसको अप डाउन कर सकते हैं। कुछ ज़रूरी चीज़ें होती हैं जो आपको लेनी ही पड़ती हैं, उसके बाद थोड़ी अपने कंफर्ट के हिसाब से, अपने प्लेस के हिसाब से, अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप अप डाउन उनको एडजस्ट कर सकते हैं कि क्या इक्विपमेंट्स आप छोड़ सकते हैं और क्या इक्विपमेंट्स आपको ज़रूरी लेने ही लेने पड़ेंगे। तो चलिए देखते हैं, कुछ पिक्चर्स मैं आपको शेयर करूंगा, उसी के अकॉर्डिंग मैं आपको बताता रहूँगा ये क्या चीज़ है और किस काम ये आएगी। तो ये है आपका रेंज बर्नर बोल देते हैं, सिंगल बर्नर वाला, बड़े पतीलों के लिए यूज़ किया जाता है। Two burner range, two plus two burner होते हैं, दो लाइटर और दो burner. Three burner range, three plus three lighter और burner. Chole bhature counter, chaat counter या चाइनीज़ काउंटर भी इसे बोल देते हैं। डीप फ्रीज़र, बहुत मेन रिक्वायरमेंट रहती है इसकी स्टोरेज के लिए, कोई भी आइटम्स को सेफ रखने के लिए, ठंडी रखने के लिए। उसके बाद अंडर काउंटर, ये भी अंडर काउंटर हो जाता है आपका पैंस के साथ। ये पैंस जो होते हैं आगे जो पैंस लगे हुए हैं ठंडे रहते हैं कूलिंग पैंस के साथ। उसके बाद ये आपका बेन मेरी है, खाना गर्म रखने के लिए, सर्व करने के लिए अच्छी आइटम है। टेबल दो फीट में, तीन फीट में, चार फीट में, जैसे भी आपको चाहिए टेबल वर्किंग के लिए यूज़ होती है। उसके बाद आपका तंदूर आ जाता है स्क्वायर में, एसएस राउंड तंदूर, गैस तंदूर है ये। उसके बाद ये स्मॉल तंदूर आ, आ जाता है, घरों में भी यूज़ हो जाता है डिस्प्ले के लिए, जो तंदूरी आइटम्स होती हैं बारबेक्यू डिस्प्ले के लिए यूज़ करते हैं। और डिस्प्ले काउंटर, कोई भी आपकी स्वीट्स या कोई भी आइटम्स आपको जो शो करनी होती है, दिखानी होती है, सेल्स बढ़ाने के लिए यूज़ किया जाता है। ज़रूरी प्रोडक्ट है अगर आपको फ्रंट में कुछ दिखाना होता है उसके लिए। और आपका ये इलेक्ट्रिक तवा बफर रोटी सेकने के लिए, और ये भी एक अच्छी आइटम है आटा गूंथने के लिए, आटा बनाने के लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम रहती है और सफाई की भी प्रॉब्लम आती है, लोग पसंद नहीं करते, हाथों से मसला हुआ है, बड़ा काम है, लोग शक करते हैं, तो मशीन में आटा बना सकते हैं। डीप फ्रायर, फ्राई करने के लिए आइटम्स, स्मॉल फ्रायर है। और ये फूड वार्मर है, समोसा पेटीज वगैरह रखने के। Plain top under counter chiller storage के लिए, ठंडी रखने के लिए। ये वर्टिकल चिलर है, फ्रिज इसको बोल सकते हो आप। और पोटैटो पिलर आलू को छीलने के लिए यूज़ होता है। और बारबेक्यू, इस तरीके से और भी बहुत सी आइटम्स होती हैं। सो फ्रेंड्स, कमेंट करिए और बताइए कैसी लगी आपको ये वीडियो, और, और कैसी वीडियो मैं आपके लिए लेके आऊँ, क्या इन्फॉर्मेशन आपको और चाहिए रेस्टोरेंट से रिलेटेड या कोई और आइटम से रिलेटेड। तो इसी के साथ में चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you.